आज हम बनाएंगे एक ऐसा हेयर टॉनिक जो आपके बालों को काला, लंबा, घना बनाने के साथ बालों को रस्सी जैसा मजबूत बनाएगा। जो लोग समर्स में हेयर ऑयलिंग करने के लिए कंफर्टेबल नहीं रहते हैं उनके लिए ये हेयर टॉनिक बहुत ही बेस्ट है। ना तो आपको इसे बनाने में टाइम लगेगा और ना ही कोई खर्च। होम रेमडीज के रिजल्ट्स इतने अच्छे होते हैं ना, मैं आपको दिखाती हूँ। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये जितने भी आगे आपको छोटे-छोटे बाल दिख रहे हैं ये सारे नए बाल हैं, यानी कि बेबी हेयर्स हैं।
Hello everyone, welcome back to my channel MK Kajol's kitchen.
तो इस पावरफुल हेयर टॉनिक को बनाने के लिए सबसे पहले लेंगे हम अरंडी के बीज, यानी कि कैस्टर सीड्स। तो आप देख सकते हैं अभी ये बीज पके नहीं हैं, बहुत ही सॉफ्ट हैं। जैसे आप इसमें कांटे देख रहे हो ना, इसी तरीके से ये बालों को उगाने में हेल्प करता है। ये कांटे नहीं, एक तरह से एक शाइन है जो आपके बालों को उगाने में हेल्प करता है, आपके बालों को मजबूत बनाता है। जैसे आप इसमें कांटे देख रहे हो इसी तरीके से आपके बाल घने, मजबूत और लंबे होते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसके कुछ बीज तोड़ लिए हैं। अभी ये बहुत ही सॉफ्ट है, कांटे बिल्कुल भी चुभ नहीं रहे हैं हाथ में। तो अगर आपको अरंडी के बीज नहीं मिलते हैं तो आप इसका तेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप इसके पत्तों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं सेम तरीके से। बट अगर आपको ये सारी चीज़ें नहीं मिलती, यानी कि अरंडी के फूल और बीज नहीं मिलते हैं, तो आपको लेना है गुड़हल के फूल। गुड़हल के फूल आप कोई भी ले सकते हो, बट जो थोड़े से रेड या पिंक कलर के होते हैं ना, वो सबसे अच्छे होते हैं। तो यहाँ पर मैं देसी गुड़हल का यूज करने वाली हूँ क्योंकि ये सबसे अच्छा माना गया है, आयुर्वेद में इसी का बखान किया गया है बालों के लिए, क्योंकि इसके फूल और पत्तों में बहुत ही ज़्यादा विटामिन सी पाया जाता है जो बालों को लॉन्ग, स्ट्रॉन्ग और सिल्की बनाने में हेल्प करता है। और अगर आपको इसके फूल नहीं मिलते हैं तो आप सिर्फ इसके पत्ते ले लेना, क्योंकि फूलों से ज़्यादा इसके पत्तों में विटामिन सी पाया जाता है। आपको मेरी बातों पर यकीन ना हो तो आप इसे नेट पर सर्च करके पढ़ लेना। गुड़हल के फूल और पत्तों में एक स्लाइमी सा जेल होता है जो हमारे बालों को सिल्की, शाइनी और सॉफ्ट बनाता है। तो आप चाहें तो हिबिस्कस और करी लीफ से ये टोनर बना सकते हैं, बट अरंडी के बीज अगर आपको मिल जाए ना तो बहुत ही अच्छा होगा। सिर्फ एक ही दिन में आपको इसके बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। तो यहाँ पर मैंने इन सभी चीज़ों को अच्छे से धो लिया है और फिर इसमें पानी ऐड कर लिया है जितना भी मुझे चाहिए टोनर बनाने के लिए, यानी कि इतना पानी लेना है जितने में ये सारी चीज़ें अच्छे से बॉईल हो जाएं। आप चाहें तो ये टोनर बिना बॉईल किए भी बना सकते हैं, यानी कि सन इन्फ्यूजन कर सकते हैं। पानी के साथ आपको इन सभी चीज़ों को किसी भी कांच के बॉटल में भर के रख देना है धूप में तीन से चार दिन के लिए। ये हेयर टोनर बहुत ही अच्छे से बनकर तैयार हो जाएगा। बट दिल्ली एनसीआर में अभी धूप का कुछ भी पता नहीं है कब आती है और कब जाती है, क्योंकि अभी बारिश का मौसम है तो धूप में पकाना इसे पॉसिबल नहीं था, इसलिए मैं इसे गैस पर बॉईल कर रही हूँ। तो जब भी आप इसे गैस पर पकाएं ना, इसे आप एकदम सिम यानी लो फ्लेम पर पकाएं, जिससे कि इन्फ्यूजन अच्छे से होगा और ये सभी चीज़ें धीरे-धीरे अपने सारे न्यूट्रिएंट्स पानी के अंदर रिलीज कर देंगे। अब इसमें ऐड कर रही हूँ मैं handful curry leaves. Curry leaves भी बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है, बालों को काला, लंबा, घना बनाने में हेल्प करता है और जिनके बाल समय से पहले सफ़ेद हो रहे हैं ना, तो इनको सफ़ेद होने से भी बचाएगा, यानी कि प्री मेच्योर ग्रे हेयर्स जो हैं उनको भी कंट्रोल करेगा और ब्लैक करेगा।
और मुझे ना अरंडी की स्मेल भी थोड़ी सी अच्छी नहीं लग रही थी, इसलिए curry leaves ऐड किया है। curry leaves इसकी स्मेल को बैलेंस करेगा, इससे बढ़िया सी खुशबू आएगी आपके टोनर में। तो इन सभी चीज़ों को मैंने पाँच मिनट बॉईल कर लिया है। बॉईल करने के बाद उसे आपको ढक कर उसी बर्तन में छोड़ देना है जिसमें आपने पकाया है। जब ये एकदम ठंडा हो जाए तब आपको इसे छान लेना है। किसी भी कपड़े से भी आप छान सकते हैं। आपको गैस ऑफ करने के बाद इसे तुरंत नहीं छानना है। मैंने बोला ना कि आपको इसे एकदम से ठंडा कर लेना है, फिर छानना है। इससे आपको ज़्यादा देर इसे बॉईल भी नहीं करना पड़ेगा और धीरे धीरे जब ये ठंडा होता जाएगा तो इसके सारे न्यूट्रिएंट्स पानी के अंदर अच्छे से आ जाएंगे। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने इसे छान लिया और ये हमारा टोनर बनकर तैयार हो चुका है। आप चाहें तो इसमें एक विटामिन ई का कैप्सूल भी ऐड कर सकते हैं, बट मुझे नहीं लगता इस टोनर में आपको और कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत है। अगर आपने अरंडी ऐड करी है, अरंडी अकेला ही बालों की सभी प्रॉब्लम्स के लिए सक्षम है, तो आपको और कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पर मैंने इसे स्प्रे बॉटल में ट्रांसफ़र कर लिया है। स्प्रे बॉटल से लगाने में बहुत ही आसानी होती है, बट स्प्रे बॉटल नहीं है तो आप कॉटन के हेल्प से इसे अपने बालों में लगा सकते हो। तो आपका हेयर टॉनिक ना बालों की सभी बीमारियों को दूर करेगा। जैसे हम बीमार होते हैं तो डॉक्टर हमें टॉनिक देते हैं। जब हम अंदर से बहुत ही कमज़ोर फील कर रहे होते हैं या फिर कुछ भी खाने का मन नहीं करता है तो वो टॉनिक पीते ही हमें भूख भी लगने लगती है, अंदर से फुर्ती भी आ जाती है। इसी तरीके से ये टॉनिक बालों के लिए काम करेगा। तो चलिए अभी मैं आपको बताती हूँ इसे यूज कैसे करना है और कितने दिन तक आप इसे स्टोर कर सकते हो। बट उससे पहले मैं आपको अरंडी के बारे में थोड़ा सा बताना चाहूँगी। जिन लोगों ने कैस्टर ऑयल का यूज किया अपने बालों के लिए हेयर फॉल कंट्रोल करने के लिए, उनको तो पता ही होगा कि अरंडी का तेल कितना ज़्यादा पावरफुल है हेयर फॉल कंट्रोल करने के लिए, हेयर रीग्रोथ के लिए। अरंडी ना थोड़ी सी गर्म होती है, जब आप इसे अपने बालों में लगाते हो, चाहे अरंडी का तेल लगाएं या टोनर, तो ये आपके पोर्स को ओपन करने में हेल्प करती है, जिससे कि नए बाल उगने स्टार्ट हो जाते हैं। और जब भी आप अपने बालों में ऑयल लगाते हैं या फिर टोनर लगाते हैं तो ये बालों की जड़ों तक अंदर तक जाते हैं और फिर आपके बाल अंदर से मजबूत बनते हैं, जिससे कि हेयर फॉल कंट्रोल होता है और आपके बाल ठीक और हेल्दी रहते हैं। आप एक बार ना इसके बारे में ज़रूर पढ़ना, अरंडी आपके बालों के लिए कितनी अच्छी है, आप सर्च करना यूट्यूब पर या फिर नेट पर। तो आपको ना इसे अपनी स्कैल्प पर बहुत ही अच्छे से लगाना है। आप लेंथ पर नहीं लगाएंगे तभी भी चलेगा, क्योंकि जब स्कैल्प हेल्दी होगी, जड़ें मजबूत होंगी तो बाल वैसे भी घने और मजबूत ही होंगे। बट अगर आप लेंथ पर भी लगाएंगे तो ये बालों को प्रोटेक्ट करके रखेगा धूल पोल्यूशन वगैरह से। तो यहाँ पर इस टॉनिक को आपको सिर्फ लगाना नहीं, अपने बालों को अच्छे से पिलाना है और फिर आपको इसे हेयर वॉश करने की ज़रूरत भी नहीं है। जब भी आपका मन करे आप हेयर वॉश कर सकते हो, इससे आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। बट अगर आप इसे ज़्यादा देर नहीं लगा कर रखना चाहते हो तो आधे से एक घंटे बाद आप हेयर वॉश कर सकते हो। बट फ्रेंड्स, आपसे एक रिक्वेस्ट, अगर आप सच में चाहते हो कि आपके बाल काले, लंबे, घने और हेल्दी हों तो आपको ना अच्छी डाइट लेनी है, जंक फूड अवॉइड करना है। यानी खा सकते हो बट बहुत ज़्यादा नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप सिर्फ जंक फूड ही खा रहे हो, कोई भी हेल्दी फूड नहीं खा रहे हो। और अगर आप रात में सोने से पहले एक गिलास दूध पी सकते हो तो और भी अच्छा रहेगा, इससे आपकी बॉडी अंदर से हेल्दी रहेगी तो बाल भी हेल्दी होंगे। दूध में होता है काफ़ी प्रोटीन जो बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। अब मैं जल्दी से कुछ टिप्स बता देती हूँ, आप इसे ध्यान से सुनिएगा और फॉलो कीजिएगा। तो हेल्दी बालों के लिए आपको कम से कम हफ्ते में दो से तीन बार हेयर वॉश करना है। इस तरीके से आपके बालों में कोई भी डस्ट पोल्यूशन जमा नहीं हो पाएगा। टिप नंबर टू, कभी भी आपको हेयर वॉश करने के बाद गीले बालों में कंघी नहीं करनी है।
इस तरीके से जब भी आप कंघी करते हो तो आपके हेयर फॉलिकल्स जो है कमज़ोर हो जाते हैं, क्योंकि तब बाल गीले होते हैं और बहुत ही जल्दी खिंचकर टूट जाते हैं। टिप नंबर थ्री, हमेशा बालों में कंघी करने के लिए मोटे कंघे का यूज करें या फिर वुडन कॉम का यूज करें, वो बहुत ही अच्छा रहेगा। अब इस hair toner के साथ अगर आप हेयर ऑयलिंग भी कर सकते हैं तो आप अरंडी का तेल लेना, उसमें थोड़ा सा कोकोनट ऑयल मिक्स करना और अपने बालों में अच्छे से लगाकर दो मिनट मसाज करना। या फिर मैंने आपके साथ जो हर्बल हेयर ऑयल शेयर करे हैं वो लगाना, आपके बाल भी मेरी तरह काले, लंबे, घने और बहुत ही मजबूत होंगे। चलिए मैं आपको प्रूफ दिखाती हूँ। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये जो छोटे छोटे आपको बाल दिख रहे हैं ना, ये सारे नए बाल हैं, यानी कि बेबी हेयर्स हैं। ये होम रेमेडीज़ का कमाल है जो मैं अपने बालों में यूज़ कर रही हूँ। ये रेमेडीज़ इतनी ज़्यादा पावरफुल है, रिजल्ट्स आप देख सकते हैं। अभी मेरे बाल थोड़े से गीले हैं इसलिए आपको सही से नहीं दिख पा रहा होगा, बट भाई नहीं यूज करने के बाद ना एकदम कमाल हो जाता है। आप भी ट्राई कीजिए और कमेंट में बताइए। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब करना। Thank you.